जो आज आइटम्स थे उसमें अग्रिकल्चरल यूजर्स के लिए पुलीज, ट्रांस्मिशन शेफ्ट्स, क्रैंक्स, गियर बॉक्सेज, मॉनिटर्स एंट टेल्विजन स्क्रीन्स इसको रिवाइस किया है अप्टू थर्टी टू इंचिज, जो नॉर्मल साइज का टेल्विजन आता है, उसको भी ट्विंटी एट से एटीन कर दिया गया है, रिट्रिटिट टाइर्स, पावर बैंक्स ऑफ लिथियम आईउन बैटरीज, वो अल्डेडी अठारा में थी, उसमें एक कैटेगरी थी, जो अभी ट्विंटी एट में थी, उसको भी इसमें ले आए है, कुछ छोटे आइटम है, स्पोर्ट के साथ कनेक्टेड, विडियो गेम्स और स्पोर्ट रिलेटिड आइटम्स, उनको भी हटा दिया गया है, ये सब अठाइस से अठारा में ले जो फिजिकली, डिसेबल्ड या स्पेशली इनेबल्ड जिने कहते हैं, उनकी कैरीजिस की एक आइटम 28 परसंट में था, तो मेंबर्स वेल्ट इसको तुरंत 5 परसंट में ले आया जाए, जीरो में इसलिए नहीं ले जा सकते हैं, क्योंग फिर इंपुट क्रेडिट नहीं निकल गए हैं, फॉर्दर रैशनलाइजेशन में सब रेप्रेजेंटेशन कंसिडर किये, तीन आइटम ऐसे हैं, जो 18 से 12 पर आ गए, एक आइटम 18 से 5 पर आया, और कुछ आइटम्स ऐसे हैं, जो 12 to 5, 12 to 0, and 5 to 0, कि टोटल आइटम्स कितने बले हैं, जो सारे रैशनलाइज हुने हैं, 28 से 5 पर आइटम्स, अभी मैं काउंट करके टोटल आइटम्स विच भी ब्रॉट डॉट डाउन, I'll just give you the category, इसके अतरिक्त, कुछ GST rates, services के context में भी, fitment committee की recommendation थी, एक long standing demand थी, cinema tickets को ले पए, और क्योंकि पहले revenue constraints थे, तो इसलिए initially, a particular figure was fixed, जो सौ रुपय तक की ticket है, ticket अप्टू 100 रुपीज, विचा एड़ जी एस्टी ऑफ 18 परसेंट, has been brought down to 12%, और जो सौ रुपय से उपर वाली टिकेट थी, जिस पे GST 28 परसेंट था, उसको 18 परसेंट कर दिया गया है, यह एक mass entertainment का medium है, इसका एक revenue impact है about 900 crores का,